OTT एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनकर उभरा है जहां पर हर तरह का कंटेंट रिलीज़ किया जाता है। यहां तक कि जो फिल्में ज़्यादा बोल्डनेस और विवादित कंटेंट के कारण सिनेमा घरों में रिलीज़ नहीं हो पाती हैं, उनकी स्ट्रीमिंग भी OTT पर आसानी से हो जाती है। ऐसे में आज हम आपको उन फिल्मों के बारे में बताते हैं जो कि सिनेमा घरों में रिलीज़ होने से बिल्कुल मना हो चुकी थी। ये फिल्में OTT प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ की गई थी। तो इस लिस्ट में पहली फिल्म का नाम है अनफ्रीडम। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम अनफ्रीडम का है। अनफ्रीडम की थिएटर रिलीज पर भारत पर Ban लगा दिया गया था। हालांकि बाद में इसे नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया गया। आप इसे नेटफ्लिक्स पर आसानी से देख सकते हैं। इस फिल्म में लेस्बियन संबंधों को दिखाया गया है और हकीकत पेश करने के लिए कई बोल्ड सीन भी फिल्माए गए हैं। ऐसे में इस सीरीज को देखते वक्त प्राइवेसी का ख्याल रखें। अगली फिल्म का नाम है Black Friday. Film maker Anurag Kashyap की फिल्म ब्लैक फ्राइडे भी इसी लिस्ट में शुमार है। उन्नीस सौ तिरानवे में मुंबई बम धमाकों पर आधारित इस फिल्म को भारत में Ban कर दिया गया था। हालांकि अभी फिल्म हॉटस्टार पर आसानी से देखी जा सकती है। अगली फिल्म का नाम है लोएव। इस फिल्म में दो लड़कों की लव स्टोरी दिखाई गई है। ये रिलेशन को फिल्मी पर्दे पर उकेरने के लिए फिल्म मेकर ने काफ़ी बोल्ड सीन शूट किए हैं। ये फिल्म नेटफ्लिक्स पर मौजूद है। हालांकि ये फिल्म वॉच बिल्कुल भी नहीं है। ऐसे में प्ले करने से पहले काफ़ी सावधानी बरतें। अगली फिल्म का नाम है परजानिया। ये फिल्म गुजराती दंगों की कहानी पर आधारित है। इस फिल्म को सिनेमा हॉल में रिलीज करने से Ban कर दिया गया था। हालांकि अभी फिल्म हॉटस्टार पर उपलब्ध है। फिल्म में नसीरुद्दीन शाह और सारिका हसन लीड रोल में है। तो ये थी वो बहुचर्चित फिल्में जिन्हें सिनेमा घरों में रिलीज करने से Ban कर दिया गया था, लेकिन OTT प्लेटफॉर्म्स पर ये फिल्में रिलीज की गई हैं, जिन्हें आप आसानी से देख सकते हैं।